जय जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप? उम्मीद करते हैं अच्छे होंगे, परिवार के साथ खुश होंगे। तो दोस्तों IRCTC हवाई यात्रा लेकर आया टूर पैकेज, बहुत शानदार टूर पैकेज है। तो चलिए विस्तार से पूरा जान लेते हैं। यदि आप ऊटी, COORG, बेंगलोर घूमना चाहते हैं तो इसको पूरा देखें, चलिए जान लेते हैं। तो दोस्तों आप देख पा रहे हैं यात्रा पैकेज का नाम है ब्यूटीफुल बेंगलोर। पैकेज का कोड है N L A nine two. Origin शहर लखनऊ, यानी कि लखनऊ से ये प्रस्थान करेगा। अपकमिंग डेट है 24 जनवरी 2024 और इसमें कवर किया जाएगा बेंगलोर, COORG, MYSORE और ऊटी। यह पैकेज छः रातें सात दिन का होगा। तो इसके बारे में और महत्वपूर्ण जानकारी हम जानेंगे कि क्या रेट रहेगी बच्चा पर पर्सन और इसमें क्या शामिल रहेगा, भोजन में क्या क्या दिया जाएगा, क्या तीन टाइम का भोजन दिया जाएगा या नहीं दिया जाएगा, क्या क्या शामिल नहीं होगा और इटनरी, पूरी इटनरी जानेंगे कि कहाँ कहाँ पर आपको किस प्रकार से घुमाया जाएगा। तो आप देख सकते हैं आपकी फ़्लाइट इंडिगो एयरलाइन रहेगी। आप लखनऊ एयरपोर्ट से सुबह नौ बज के दस मिनट पर बैठेंगे, क्लास कंफर्ट रहेगी, फ्रिक्वेंसी रहेगी। चौबीस जनवरी दो हज़ार चौबीस को यह टूर जाएगा और तीस जनवरी जो दो हज़ार चौबीस को भी यह टूर जाने वाला है। ग्रुप साइज तीस का रहेगा। आपको भोजन में ब्रेकफास्ट और डिनर दिया जाएगा। दोस्तों यात्रा कार्यक्रम यानी कि day by day itinerary, Bengaluru, Mysore, Coorg और ऊटी। तो पहला दिन आपका लखनऊ से बेंगलोर या मैसूर, जो कि 143 किलोमीटर है, दो घंटे पैंतालीस मिनट का समय लगा 24 जनवरी 2024 को। तो लखनऊ हवाई अड्डे पर आप एकत्रित होंगे। बेंगलुरु प्रस्थान के लिए आपको नौ बजकर पच्चीस मिनट पर आपकी जो फ्लाइट है सिक्स ई तीन सौ पच्चीस उसमें सवार होंगे, वो उड़ान भरेगी और ग्यारह बजकर पचास मिनट पर आप बेंगलोर पहुंच जाएंगे। मैसूर के लिए आपको आगे ले जाया जाएगा, जिसे महलों के शहर के रूप में भी जाना जाता है। अपने समहित डिजाइन और जगमगाते टेरेंस गार्डन के लिए प्रसिद्ध वृंदावन गार्डन की ओर यात्रा करेंगे आप। होटल में आप चेक इन करेंगे, रात्रि भोजन आपको दिया जाएगा और मैसूर के होटल में आप रात भर रुकेंगे। इस प्रकार से आपकी यात्रा का पहला दिन समाप्त हो जाएगा। आपकी यात्रा का दूसरा दिन मैसूर COORG, जो कि 106 किलोमीटर है, दो घंटे पचास मिनट का समय लगेगा, 25 जनवरी यानी कि दूसरा दिन आपका सुबह शुरू हुआ होटल में नाश्ते के साथ और आप चामुंडी मंदिर जाएंगे। एक प्राचीन हिंदू मंदिर है जो देवी चामुंडी को समर्पित है। बाद में मैसूर पैलेस का दौरा करेंगे, जो कि एक ऐतिहासिक महल और वाडियार राजवंश का आधिकारिक निवास है, जिन्होंने मैसूर साम्राज्य पर शासन किया था। दोपहर में आप COORG के लिए निकल जाएंगे, जिसे भारत का स्कॉटलैंड भी कहा जाता है। शाम को आप राजा की सीट पर जाएंगे। यह एक विशाल पहाड़ियों, हरी घाटियों का एक मनमोहक दृश्य प्रस्तुत करता है। धान के खेतों से लदा हुआ COORG के खेत देखेंगे आप। उसके बाद आपको रात्रि भोजन दिया जाएगा। रात्रि विश्राम आप COORG के होटल में करेंगे और इस प्रकार से आपकी यात्रा का दूसरा दिन समाप्त हो जाएगा।
आपकी यात्रा का तीसरा दिन, आज आप सुबह नाश्ते के बाद दुवेरे हाथी शिविर का पूरा दिन दौरा करेंगे, जो मुख्य रूप से दुवेरे जंगल के किनारे वन विभाग का हाथी पकड़ने और प्रशिक्षण शिविर है। उसके बाद आप कुशल नगर मठ का दौरा करेंगे, जो टवांग के बाद भारत का दूसरा सबसे बड़ा मठ है। मठ के बाद में हम एबी झरने का दौरा भी करेंगे। कॉफ़ी और मसाले के जो बागान हैं उनके बीच में आपको घुमाया जाएगा। झरना कई धाराओं का एक संयोजन है जो एक साथ आते हैं और पानी के एक पूल में गिरते हैं, जो बहुत बहते हुए कावेरी नदी में विलीन हो जाते हैं। दर्शनीय स्थलों की यात्रा के बाद आप COORG में रात का भोजन करेंगे और उसके बाद आप रात्रि विश्राम करेंगे। इस प्रकार से आपकी यात्रा का तीसरा दिन समाप्त हो जाएगा। आपकी यात्रा का चौथा दिन COORG से ऊटी, जो कि 235 किलोमीटर है और लगभग छः घंटे का समय लगता है। तो होटल में सुबह नाश्ते के बाद आप चेकआउट करेंगे और बाद में आप हिल स्टेशनों की रानी के रूप में प्रसिद्ध ऊटी के लिए प्रस्थान करेंगे। रास्ते में देवदार के जंगल, शूटिंग स्थल और वेनलॉक डाउन्स, नवे मील शूटिंग पॉइंट्स का दौरा भी आप करेंगे। दोपहर की भोजन के बाद आप बांदीपुर राष्ट्रीय उद्यान, कोई सफारी नहीं करेंगे इसमें आप, के माध्यम से आप ड्राइव करेंगे। यहाँ हिरण, हाथी, जंगली सुअर, सियार आदि जैसे वन्य जीवों को देखने का मौका आपको मिल सकता है। शाम को आप ऊटी पहुंचेंगे। आगमन पर होटल में आप चेक इन करेंगे, रात्रि भोजन करेंगे, रात्रि विश्राम आप ऊटी की होटल में करेंगे। इस प्रकार से आपकी यात्रा का चौथा दिन भी समाप्त हो जाएगा। आपकी यात्रा का पांचवा दिन, आप ऊटी होटल में सुबह नाश्ता करेंगे। पूरे दिन ऊटी का दौरा करने के लिए आपको ले जाया जाएगा। एक खूबसूरत हिल स्टेशन जो नीलगिरी चाय के उत्पादन के लिए जाना जाता है, पचपन एकड़ के क्षेत्र में फैले शानदार सरकारी वनस्पति विज्ञान का दौरा करेंगे। इसमें विदेशी और स्वदेशी दोनों पौधों की लगभग एक हज़ार प्रजातियां। चाय फैक्ट्री, मोम संग्रहालय, शाम को खूबसूरत रोज गार्डन की यात्रा करेंगे। बाद में सुरम्य ऊटी झील में नाव की सवारी का आनंद लेंगे। बॉलीवुड के शुरुआती दिनों में एक महत्वपूर्ण पर्यटक स्थल। बाद में आप शॉपिंग करेंगे, डिनर करेंगे और ऊटी के होटल में रात भर आप रुकेंगे, विश्राम करेंगे। इस प्रकार से आपकी यात्रा का पांचवा दिन भी समाप्त हो जाएगा। आपकी यात्रा का छठवां दिन ऊटी से बेंगलोर। नाश्ते के बाद आप सुबह होटल से चेकआउट करेंगे और निकलेंगे बेंगलुरु के लिए आप आगे बढ़ेंगे, जिसे देश का एक प्रमुख IT केंद्र होने के कारण भारत की सिलिकॉन वैली के रूप में जाना जाता है। आगमन पर आप शाम को बेंगलोर पैलेस का दौरा करेंगे, बाद में आप आराम करेंगे और उसके बाद आप अपने आसपास के जो भी स्थान है उनका भ्रमण करेंगे। वो समय आपके लिए खाली समय रहेगा। रात्रि भोजन और रात्रि विश्राम आप बेंगलोर के होटल में करेंगे और इस प्रकार से आपकी यात्रा का छठा दिन समाप्त हो जाएगा। आपकी यात्रा का सातवां दिन बेंगलोर में रहेगा। आप सुबह नाश्ते के बाद होटल को चेकआउट करेंगे, इस्कॉन जाएंगे, आप इस्कॉन मंदिर जाएंगे यदि समय हुआ तो। बाद में आप साढ़े ग्यारह बजे बेंगलोर हवाई अड्डे पर उतरेंगे, वहाँ पहुँचेंगे और दोपहर एक बजकर पैंतीस मिनट पर आपकी flight six E one nine six में सवार होंगे और वो आपकी फ़्लाइट उड़ान भरेगी, जो कि तीन बजकर पचपन मिनट पर लखनऊ आ जाएगी और आपकी इस प्रकार से यात्रा सुखद यादों के साथ संपन्न हो जाएगी, समाप्त हो जाएगी। इस यात्रा पैकेज में शामिल रहेगा आपके इंडिगो एयर वापसी और आने जाने किराया और साझा आधार पर एसी वाहन द्वारा आपको यात्रा कार्यक्रम के अनुसार पर्यटन स्थल हैं उनका भ्रमण कराया जाएगा और साझा आधार पर ही आपको एसी वाहन में एसी आवास रुकाया जाएगा। बेंगलुरु, मैसूर, ऊटी और COORG में अच्छी तरह से सुसज्जित जो कमरे रहेंगे। नाश्ता और रात्रि का भोजन आपको दिया जाएगा। ध्यान रखें इसमें आपका लंच शामिल नहीं है, लंच आपको आपके पैसे से करना है। यात्रा बीमा रहेगा, जीएसटी वगैरह सारी इसमें इसी पैकेज में इंक्लूड रहेंगी। चलिए अब जान लेते हैं जो यात्रा पैकेज में शामिल नहीं है। आप देख सकते हैं ये पैकेज एक्सक्लूशन है, यानी कि जो आपके यात्रा पैकेज में शामिल नहीं है। आप देख सकते हैं अकोमोडेशन, आप एक रात मैसूर में रुकेंगे होटल पाई विस्टा में, और दो रात आप COORG में रुकेंगे होटल ली COORG में, और दो रात आप ऊटी में रुकेंगे होटल प्रीति क्लासिक टावर में, और एक रात आप बेंगलुरु में रुकेंगे होटल कंफर्ट इन शिश में। चलिए रूल्स रेगुलेशन नियम शर्तें देख लेते हैं। चलिए अब यात्रा पैकेज की कीमत जान लेते हैं। तो दोस्तों इस यात्रा पैकेज की कीमत पर पर्सन आप देख सकते हैं कंफर्ट क्लास में सिंगल ऑक्यूपेंसी में पचपन हज़ार दो सौ पचास, डबल ऑक्यूपेंसी में बयालीस हज़ार आठ सौ पचास और ट्रिपल ऑक्यूपेंसी में यानी कि तीन लोगों के साथ शेयरिंग में करते हैं आप तो चालीस हज़ार नौ सौ रुपये। चलिए अब बच्चों का देख लेते हैं। बच्चा यदि पाँच से ग्यारह साल का है और बेड लेना चाहता है, बिस्तर लेना चाहता है तो छत्तीस हज़ार छः सौ रुपये पर बच्चा। बच्चा यदि दो से ग्यारह साल का है विदाउट बेड के चौंतीस हज़ार सौ रुपये पर बच्चा रहेगा। तो दोस्तों आप देख पा रहे हैं कॉन्टैक्ट डिटेल, ये लखनऊ जोन में आप एड्रेस देख पा रहे हैं और इन जो एजेंट हैं उनके नंबर देख पा रहे हैं, ईमेल आईडी, वेबसाइट देख पा रहे हैं। इन पे आप संपर्क करके इस पूरे यात्रा पैकेज के बारे में डिटेल से जानकारी ले सकते हैं। जो भी कन्फ्यूजन है वो पूछ सकते हैं और इन्हीं नंबर से आप इस यात्रा पैकेज को बुक भी कर सकते हैं। इस यात्रा पैकेज में संबंधित कोई कन्फ्यूजन है हम बता नहीं पाए तो आप इन पे नंबर पे कॉल करके पूछ सकते हैं। तो जानकारी आपको कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताएं। आगे भी आप ऐसी जानकारी पाते रहें इसलिए आप हमारे चैनल से जुड़ें, सब्सक्राइब और बेल के आइकन को प्रेस करके वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।